खनन लीज मामले में Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant soren की विधायकी को लेकर किसी क्षण भी निर्णय आ सकता है। जो सूत्र बता रहे हैं उसके मुताबिक भारत निर्वाचन आयोग यानी ईसीआई ने अपना मंतव्य रांची स्थित राजभवन को भेज दिया है। अब राजभवन को इस पर डिसीजन सुनाना है। हमारे सूत्रों ने जो कंफर्म किया है उसके मुताबिक आज दोपहर में राज्यपाल रमेश बैस साहब रांची पहुंच रहे हैं। उसके बाद तमाम चीज़ों को का वो खुलासा करेंगे, तमाम चीज़ों को पब्लिक डोमेन में रखेंगे, ऐसी बातें सामने आ रही हैं। अब जाहिर सी बात है, जब तक ये खबरें नहीं आती, कंफर्म नहीं होती हैं, तब तक राजनीतिक गलियारों में चर्चा का बाजार गर्म है। इस वक्त हम मौजूद हैं सत्ताधारी दल के प्रदेश मुख्यालय यानी कांग्रेस कार्यालय में और हमारे साथ मौजूद हैं प्रदेश प्रवक्ता राजीव रंजन जी। आपने भी खबरें सुनी होंगी, पढ़ी होंगी, क्या आपका पहला रिएक्शन है, क्या सोचते हैं, क्या समझते हैं?
देखिए, मैं हाइपोथेटिकल क्वेश्चन का जवाब देना कहीं भी उचित नहीं है, क्योंकि हाल के दिनों में जिस प्रकार से लगातार कयासों का बाजार गर्म रहा है, तो अभी जब तक कुछ मामला क्लियर नहीं हो जाता उस पर कोई बात करना उचित नहीं होगा।
जी आ, लेकिन जो ये तो आप मानेंगे कि आ, कभी किसी भी क्षण में डिसीजन आना है, वो डिसीजन आपके पक्ष में हो या एडवर्स हो, क्या दोनों स्थिति के लिए आप लोग तैयार हैं?
बिल्कुल, हम लोकतंत्र, लोकशाही और संविधान पर विश्वास करने वाले लोग हैं। हम सत्ता में बैठ करके केंद्रीय एजेंसियों और संवैधानिक संस्थाओं का दुरुपयोग करने वाले लोग नहीं हैं जो Twitter के माध्यम से देश को चलाना चाहते हैं। हमें अपने संविधान पर, अपनी पूरी परंपरागत व्यवस्था पर पूरा भरोसा है। पहले मामला क्लियर हो जाने दीजिए, सब दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा कि कौन कितना तैयार है।
जी, क्योंकि कहते हैं राजनीति में संभावनाएं हमेशा विद्यमान होती हैं और वो उस पर भी कहीं न कहीं कयास लगाए जाते हैं। पिछले दिनों जो यूपीए की बैठक हुई उसमें भी ये बातें आई कि तमाम गठबंधन दलों को एकजुट करने की कोशिश की गई और ये बताया भी गया कि कुछ विधायकों से हस्ताक्षर लिए गए ताकि फिजिकल अपीयरेंस की ज़रूरत हो तो उस चीज़ों को हम राजभवन में प्रस्तुत कर सकें। क्या इंटरनल तैयारी है आप लोगों की किस तरह की?
इंटरनल तैयारियों के बारे में मीडिया में नहीं कहा जा सकता है और मुझे नहीं लगता कि इतना बेसब्रापन भी ठीक है, चाहे वो चुनाव आयोग का फैसला हो। जिस प्रकार से कयासों का बाजार गर्म है, मुझे नहीं लगता कि जो लोग आज पहले तो ईडी के प्रवक्ता हुआ करते थे, अब शायद चुनाव आयोग के भी प्रवक्ता हो गए हैं कि उसमें फैसला क्या आया है, सील बंद लिफाफे में फैसला आता है। ये तो देश का संविधान का इससे बड़ा मजाक क्या हो सकता है कि एक निर्वाचित जनप्रतिनिधि जिसको जनता ने सांसदी के लिए चुन करके भेजा है, वो देश की सर्वोच्च संवैधानिक संस्था जिसके द्वारा उसका भी चयन होता है, उसके फैसले के बारे में जानकारी उसके फैसले के जानकारी के पहले कैसे दे रहा है? तो ये संविधान का खुल्लम खुल्ला माहौल है, उल्लंघन है और हम कह सकते हैं कि संविधान का इससे बड़ा क्रूर मजाक कहीं नहीं हुआ होगा। और आज देश में जिस प्रकार से जो व्यवस्थाएं चल रही हैं, वो हमको लगता है कि पूरी तरह से देश के लोगों ने देख रखा है कि भारतीय जनता पार्टी भारतीय जुगाड़ पार्टी के रूप में परिवर्तित हो गई है। कहीं का ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमति ने कुनबा जोड़ा। अपना तो इनके पास कुछ नहीं है। ये इधर उधर से लेकर के अपनी ताकत को बढ़ाना चाहते हैं। तो लोकतंत्र में अगर विश्वास है तो लोकतांत्रिक तरीके से आए ना। ये चोर दरवाजे से चोरों की तरह क्यों आना चाहते हैं? इनकी नीति और नीयत बन गई है कि हम जहां चुनाव जीतेंगे वहां तो सरकार बनाएंगे ही, लेकिन जहां चुनाव नहीं जीतेंगे वहां निश्चित रूप से सरकार बनाएंगे। ये लोग देख रहे हैं कि लोकतंत्र और संविधान का किस प्रकार से मजाक उड़ाया जा रहा है। दिल्ली की घटना को देख लीजिए, किस प्रकार से विधायकों के पास जो स्टिंग आ रहा है, ऑडियो वायरल हो रहा है। आखिर इतने पैसे जो आ रहे हैं, ये भारतीय जनता पार्टी वालों के यहाँ ईडी की रेड क्यों नहीं हो रही है? क्यों माफिया की तरह पूरा गुजरात चलाने वाले लोग जो करोड़ों रुपए का ड्रग वहां पकड़ा जा रहा है, उन नेताओं के घर में ईडी की कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? ढाई साल तक ये सोए हुए थे Bihar में, इनका एक भी छापा नहीं पड़ा था। जैसे ही सत्ता परिवर्तन हुआ, बहुमत के लिए विधानसभा में प्रस्ताव आता है और वहां सीबीआई के छापे लगवा देते हैं। तो ये लोकतंत्र का मजाक नहीं तो और क्या है?
अच्छा, ये है कि आप मानेंगे कि करीबन तीन साल की सरकार में ये सबसे मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, आपकी पार्टी हो या फिर आपका गठबंधन हो?
राजनीति में कुछ भी मुश्किल नहीं होता है। राजनीति में सभी संभावनाओं के लिए राजनीतिक दल को तैयार रहना पड़ता है और हम निश्चित रूप से इन तमाम संभावनाओं के लिए हमारे सभी महागठबंधन दल के साथी तैयार हैं। और हमारी बैठक में क्या हुआ ये हम पर छोड़ दिया जाए तो ज्यादा अच्छा है। हमारे बैठक में हस्ताक्षर लिए गए, किन विधायकों को कहां गया गया, इस कौन बता देता है भाई? ये भारतीय जनता पार्टी और उसके केंद्रीय एजेंसियों का मामला नहीं है जहां फैसले भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के डिक्टेशन पर लिखे जाते हों। समस्या जब आएगा समाधान भी ढूंढा जाएगा। जनता ने हम पर विश्वास किया है, पूरे पांच साल के लिए हम लोगों को मैंडेट मिला है, थंपिंग मेजोरिटी से हम सत्ता में आए हैं। चुनाव के बाद भी जितने उपचुनाव हुए, तमाम उपचुनावों में महागठबंधन पर मुहर लगाने का काम जनता ने किया है, तो निश्चित रूप से हम जनता के विश्वास पर खरे उतरेंगे।
एक सेकंड लास्ट क्वेश्चन। तो आपने सुना किस तरह से राजीव रंजन प्रसाद जो पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि जो भी डिसीजन आएगा उसका इंतजार करने की ज़रूरत है, हाइपोथेटिकल सवालों का जवाब देना मुनासिब नहीं है। लिहाजा ईसीआई क्या डिसीजन देती है, राजभवन उस पर क्या निर्णय लेता है, उसके लिए थोड़ा इंतजार करने की ज़रूरत है। लेकिन एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है कि डिसीजन जो भी हो, कहीं ना कहीं Jharkhand की राजनीति है वो कहीं ना कहीं उसकी गतिविधियां बढ़ गई हैं। मैं जो पूछना चाह रहा था वो ये कि आपके प्रदेश अध्यक्ष का जो एक साल पूरा भी होने वाला है, तो उनके इस कार्यकाल को हम किस रूप में देखें, क्योंकि एक साल में दो मेजर इंसिडेंट हुए हैं, एक तीन विधायकों का मामला आ गया है और सरकार की स्थिरता को लेकर सवाल उठ रहे हैं।
नकारात्मक बातों को छोड़ दिया जाए ना, उपलब्धियों भरा वर्ष रहा है एक वर्ष।
आप बता दीजिए।
महंगाई के विरोध में सबसे पहले तो जैसे ही राजेश ठाकुर जी ने कमान संभाली, जो हमारा जनता से किया हुआ वादा था कि ओबीसी वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण को लेकर के राजधानी समेत सभी जिला मुख्यालयों पर धरना और प्रदर्शन से उनका कार्यकाल आरंभ हुआ। महंगाई के विरोध में जन जागरण अभियान में पूरे Jharkhand में प्रथम अध्यक्ष के रूप में लगभग पचहत्तर हजार लोगों से सीधा संवाद कायम करके एक सफलतम कार्यक्रम को करने का श्रेय इनको जाता है। दूसरा, ऐतिहासिक चिंतन शिविर पारसनाथ का तमाम प्रमंडलों में कार्यकर्ता प्रतिनिधि संवाद सम्मेलन में सीधे सीधे कार्यकर्ताओं से बातचीत। 20 वर्षों के बाद ऐतिहासिक सदस्यता अभियान साढ़े आठ लाख लोगों का सदस्यता अभियान संपूर्ण कराया गया। प्रतिकूल परिस्थितियों में डिजिटल सदस्यता अभियान के मोड में सबसे पहले पूरे भारतवर्ष में पांचवां स्थान प्राप्त किया। अभी हाल के दिनों में आजादी के अमृत वर्ष के अवसर पर जो गौरव यात्रा निकाली गई थी पचहत्तरवीं वर्षगांठ में, 2250 किलोमीटर की पदयात्रा पूरे Jharkhand के कांग्रेस कमेटी के आह्वान पर इनके नेतृत्व में जो पूरे कांग्रेस जनों ने किया, वो भी अपने आप में एक बेमिसाल एक हम कह सकते हैं कि उपलब्धि है। इसके अलावा कार्यकर्ता को सम्मान मिलना शुरू हुआ, 20 सूत्री कमेटी का गठन आरंभ हो गया। उसके बाद 20 वर्षों के बाद पहली बार कांग्रेस का कोई प्रतिनिधि मांडर के विधानसभा के उपचुनाव में विजयी घोषित हुआ। ऐसे कई उपलब्धि हैं। तीन सौ पैंसठ दिन हम लोगों ने सड़क से लेकर के सदन तक कार्यक्रम राजेश ठाकुर जी और उनकी पूरी टीम के नेतृत्व में करने का काम किया। ये हमारी उपलब्धि है हमारे अध्यक्ष की।
ठीक है, तो आपने सुना, ये थे राजीव रंजन प्रसाद जी, जिन्होंने साफ तौर पर कहा कि पार्टी की उपलब्धियों को भी देखे जाने की ज़रूरत है, उसकी समालोचना करने की ज़रूरत है, एक तरफा आलोचना नहीं होनी चाहिए। लेकिन हम ये बताने चाहते हैं अपने दर्शकों को कि जो सूत्रों से खबरें मिल रही हैं, बहुत जल्द मुख्यमंत्री hemant soren की विधायकी को लेकर के अंतिम डिसीजन होगा और उस अंतिम डिसीजन के साथ ही Jharkhand की राजनीति एक नए करवट लेती हुई नजर आ जाएगी। हालांकि थोड़ा उसके लिए इंतजार करने की ज़रूरत है। कैमरा पर्सन संजय के साथ रांची न्यूज़ बाइस्कोप से शहनवाज।